गीता के लिए प्रदर्शन करने बालों का सवाल ये है कि क्या बॉलिवुट के सेलिबरिटीज और बड़े-बड़े नेता भी धर्म देखकर रेप के मामलों पर राय देते हैं? और अगर नहीं तो मदर्से में हुए इस रेप पर चुक्पी क्यों है? इसलिए दंगल में आज हम सवाल पूछ रहे हैं कि रेप के शिकार बच्ची गीता को इनसाफ कब मिलेगा? मदर्से में महापाप का आरूपी मौलवी कब गिरफतार होगा? क्या रेप के मामलों पर धर्म की राजनीती की जा रही है? बीजेपी के नेता प्रदर्शन कर रहे हैं जांच क्यों नहीं करा देते आखिर सरकार तो उन्हीं की है और मदर्से में रेप पर नेताओं और सेलिबिटीज की प्रतिक्रिया क्या सेलेक्टिव है? आज का दंगल इन्हीं सवालों को यूपी के गाजियाबाद का ये वो मदर्सा है जहां पर एक लड़की को बंधक बना कर रेप किये जाने का केस दर्ज हुआ है दिली के गाजिपूर की ये लड़की 21 सप्रेल को घर से बाहर निकली तो वापस लोटी नहीं गरवालों की अरजी पर पुलिस ने अपरहन का मुकादमा दर्ज किया फिर सीसीटी फूटेज और लड़की के मुबाइल फोन के टेक्निकल सर्विलांस के आधार पर 22 सप्रेल को राद 10 बजे पुलिस मदर्से तक पहुँची तुमार सा कोई कलत काम किया उसने? आरोप है कि लड़की को पहले से जानने वाला लड़का दवाब डाल कर उसे मदर्से तक ले गया फिर उसने वहां रेप किया आरोपां के मुताबिक मदर्से के मौलवी ने भी लड़की को अपनी हवस का शिकार बनाया मेडिकल रिपोर्ट में लड़की से बलातकार की पुष्टी हुई है अलांकि खुद को नावालिक बताने वाला लड़का आरूपों से इंकार कर रहा है मदरसे में नावालिक से रेप का ये मामला जितना गंभीर है उतना ही गंभीर है इस पर शुरू हुई राजनी थे इस केस की कठवा मामले से तुलना शुरू हो गई है तोधर बीजेपी ने बुद्वार को एक केंडल मार्श निकाला बदले हुए नाम गीता से लड़की के लिए इंसाफ की मांग की जा रही है पुरी दिल्ली उस परिवार के साथ खड़ी है जिसकी दस बरसी ये बच्ची का 24 घंटे गैंग रेप हुआ है और एक मदरसे में हुआ है एक मौल भी उसका सबसे बड़ा कल्परिट है बीजेपी मामले को CBI के सुपुर्थ करने की मांगता रही है हिमाद शुमिष्रा दिल्ली आज तक तो आपको बतादें कि दंगल में आज हमारे साथ है नलिन कोहली वो बीजेपी के नेतार प्रवकता है हमारे साथ हैं रागनी नायक, वो कॉंग्रेस पार्टी की नेता प्रवक्ता है, हमारे साथ हैं मौलणा पहीम बेग जो की इस्लामिक स्कॉलर है, हमारे साथ हैं डॉक्टर रिजवान एहमद जो की इस्लामिक स्कॉलर है, और हमारे साथ हैं रागव अवस्थी जो की संग के ज सरकार है आप ही कहने ता मुंबत्ती जला रहे तो जैच कौन कर रहेगा करें तो मुझे लगता है दो के पहलू है पहली बात जो केरें जैच की बिलकुल स्कोरच两 Minh दिल्ली पोलीस ऑर उपि में युपी पुलीज ही करेगी और बिलकुल सही हाल deed집 कोई राय हो नहीं सकते हैं दूसरी बात है मुझे लगता है मुंबत्ती इसलिए जला रहे हैं उससे एक मेसेज भी जाता है कि किसी भी बच्ची हो किसी भी धर्म की हो किसी भी जगा से हो किसी भी स्थान पे हो कहीं पर भी महिला या बच्ची के साथ किसी प्रकार का सोचन हो यह नहीं किस प्षाय सरकार की है तो इसलिए उस सरकार के विरूत खड़े ले तो यह धोरे क्न संथा समाज नी अपनी जगाये करेंगे, जरूर करेंगे, लेकिन इसके ओपर विल्कुल राजनीती नहीं use. रागनी नायक बच्चियों का धर्म बाट रहे हैं कि मुंबत्तियों का कि आप किसी और के लिए मुंबत्ति जलाएंगे वो किसी और के लिए मुंबत्ति जलाएंगे और फिर यह कहेंगे कि देखो मदर्से में इसलिए कोई नहीं बोल रहा कोई कहेगा मंदिर में है सब को ब पर आप अभी आपने ही जो फुटिश दिखाया उसमें किस तरह के होडिंग दिखाएगा भारतिय जंता पार्टी ने कल जो कैंडल मार्च किया हिंदू बेटी के साथ हुए जुर्म का बदला लीजिए हिंदू बेटी को इंसा बिलकुल गलत है बलातकार जैसा जगहन या निशन्स अपराद जो हो रहा है उस पर अंकुष लगाने में भारतिय जंता पार्टी की प्रदेश सरकारें और केंडर में बैटी हुई मोधी सरक पूरी तरह से विफल हुई है यह सचाई है 2016 तक के जो एंसी आर्बी के आकड़े आज सारवजनिक हैं वो भी यह बताते हैं कि हर 15 मिनिट में एक यौन शोशन का अपराद महिला के साथ बच्ची के साथ लड़की के साथ हो रहा है तो ऐसे में आप मुझे बताइए कि अग जनता पार्टी के दो मंत्री बीच में कूद पड़ते हैं और हिंदू धर्म को बदनाम करते हुए हिंदू एकता मंच बनाते हैं बलातकारियों को बचाने के लिए और जब गुजरात में एक छोटी सी बच्ची के शरीर पर 86 घाव मिलते हैं तो क्या कॉंग्रेस पार्टी मतलब तीन मेने का टाइम पिरेड रखा आपने के लिए भारती जनता पार्टी में अपनी सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करके दिखा दिया है अब यहां अपरेल में हुआ तो यहां तीन मेने बाद उत्रेंगे आप मुझे मानिये तो मेरी बाद को समझने की कोशिश करिए आप बताईए रोही जी क्या ये जनता और विपक्ष का दबाव नहीं था जिसके बाद सरकार ने काम किया इन सारे प्रक्रणों में मैं तो कह रहा हूँ इस पर भी दबाव डालते ना आप इस पर क्यों नहीं डाल रहे है इसलिए तो लोग ये आरोप नगाने का मौका पा रहे हैं कि आप धर्म देखके कर रहे थे क्यों मौका देना किसी को अब मुझे आप ये भी पताईए कि क्या जिम्मेदार विपक्ष की ये भूमिका नहीं है कि सरकार को एक त्वरित कारवाई करने का मौका तो दे ये सरकार आप एक दिन का समय के बाद अगर आरोपी नहीं पकड़ा गया अगर वो मौल भी नहीं पकड़ा गया तो कॉंग्रेस पार्टी पूरे देश में सांको पर उत्रेगी ये मैं आज आपको बादा करके जाते हैं तो ये वाटबाउटरी ना करना तो ज्यादा बहतर होगा देश की जादा बहतर होगा ये जनता देख रही है कि राहूल गांधी जो है केंडलाइट मार्च में निकल गया वैसे थोड़ा लेट निकले एक पत्रकार ने ट्वीट कियरके उनको याद दिलाया तब ही वो निकले क्योंकि उनकी दिल्ली में राजनीती अलग होती है जम्मू में उनकी राजनीती उ ये हिंदू बच्ची है और जिसके साथ मदरसे में दुषकर्म किया गया है तो ये राहूल गांधी के लिए पॉलिटिकली इंकरेक्ट है क्या कि वो आगे आके इस पर बोले और पूरी दुनिया में जो है इसके कथुआ के बारे में बोल बोलके कि मुसल्मानों पर अत्या में हुई है ठीक है एक ट्वीट तो करें चोटा जवाब देना चाहते हैं रोई जी रागनी जवाब देदीजे फिर नलिन को लिए आप बोलीजेगा उंगली उठाएं आप भी बोलिए जल्दी से चोटा 282 कमल खिलने के बावजूद पूर्ण बहुमत की सरकार होने के बावजूद केंद्र में भी और उत्तर प्रदेश में भी जहां ये घट्वा रेप केस के टाइम 400 सीटे थी कॉंग्रेस जी आप बात मत कीजिए रागनी जी की पहले प्रतिक्रिया राहूल गांदी जी करें. पह प्रतिक्रिया राहूल गंदी करें कि अगर यह चोटा इंटर्वेंशन अगर यह चोटा है तो फिर यह गलत बात नहीं रागनी रागनी भाषन नहीं शर्म तो आपको भी आनी चाहिए आप ताइम मांग रही है कि आज आपको यादा रहा कि एक ही दिन में नारा नहीं लगाना होता है तीन महीने इंतजार करना होता है नारा लगाने के लिए फाहिम बेग आपके पास तारों उसके पहले नलिन कोली उगली उठाए नलिन साब प्लीज चोटा इंटर्वेंशन प्लीज बोलिए देखे है साइम मैं बहुत छोटी से एक बात कहूंगा और हाद जोड के कहूंगा आपके पास और इजवान साब आपके पास बुलिए मैं आपके पहले सवाल के जवाब में कोई नहीं बोला था आपका पूरा भाशन सुना गया था उसके बाद आपने छोटा इंटर्वेंशन कहके दूसरा भाशन चुरू किया उनके जवाब को काटते हुए इसलिए उन्होंने आपके जवाब के बीच में टोकर टाकी की प्लीज मैडम मुझे बाकी दो लोगों को भी सुनना है अगर बराबरी की बात करने हैं तो बच्चेओं के साथ भी बराबरी की बात कीजिए अब इरजवान साहब और पाहीं बेग तो बोल भी निइपाएं उनको भी सुनना आप पहले पैणल के बनाना शुरू करूं मैं कुछ कह दूँ प्लीज बोली नलिनकोली पूरा कीजे फिर फ़ेंबेग आपके पास आ रहा हूँ मैं ये कह रहा था तीसरी बार प्रयास करा हूँ अब रागिनी जी शायद बोलने का अपसर दे कि मैं हाथ जोड के विनम्र रूप से कह रहा हूँ कोई महिला या बच्ची कोई भी किसी की बहन, बेटी, मा, कुछ भी हो पतनी उसके साथ दुर्षकरम होता है तो उसके साथ फिजिकली, एमोशनली, मेंटली, साइकलोजिकली बहुत गंभीर एक रूप से उस पर प्रीडा होती है और मैं ब्लंटली कहना चाहता हूँ कि ये प्लीज माटना छोड़ दीजे प्रधान मंत्री जी ने कहा है कि हम सब को मिलके समाज में इस पर कुछ करना पड़ेगा ये तो महिलाओं के हित्में बच्चों के हित्में है तो आप राजनीती अपना बंद करके कम सकम पॉजिटिव साइड को जितना गाली देना है बीजे बीजे समाज को और सुरक्षित करने का काम तो कर सकते हैं उसके लिए प्लीज आप कह दीजे राहूल गांदी जी कर समझा दीजे पर चले जाएंगे फिर आप उससे पीछे के किसी कांट पर जाएंगी अगर आप लोग वाकई दावा करते हैं कि आप महिलाओं के मामलों को लेकर गंधीर है तो सबसे पहले तो यह बंद करना चाहिए चिताओं पर और महिलाओं के दुष्कन पर कॉंग्रेस अपनी राजनीती खड़ी कर रही है और कुछ ही नहीं उंचे पास सोच अपने किस आप सरकारी जिम्मेदारी को तै करना राजनीती करन करना नहीं होता है सबसे बड़ी बात कि आप लोग अपना दामन साफ बताने के लिए दूसरे के दामन पर किछड़ बताते हैं लेकिन दिक्कत यह है कि हर राजनीतिक पार्टी के राज में होती चीज़े वहीं है आम आदमी के बच्चे का बलातकार होता है मेरा सवाल यह है फाहिम बेग इसको राजनीतिक रंग क्यों देना रेप के मामले को मंदिर से मदर से से मस्जिद से मुलाना से पुजारी से क्यों जोड़ना अगर रेप हुआ है तो रेप हुआ है और रेप के लिए अगर आप सक कानून बनाने की वकालत करते तो वो आदनी की शकल देखकर धर्म देखकर या जाद देखकर तो सजा नहीं तये करेगा ना अपराद देखकर तये करेगा देखे जितने भी राजनेतिक दल आज कल जिस तरीके से फैशन बना कर जो है आज धर्म का नाम लेकर या किसी पद का नाम लेकर एक दूसरे पर कीचर उचाल रहे हैं इनका लक्षे उस मजलूम को इंसाफ दिलाना नहीं है इनका आपस में रोटियां सेखना है मैं आपके माध्यम से ये सवाल करना चाहता हूँ कोली साब से कि भाई आपकी अपनी सरकार है उत्तर पर्देश में आपके केंद्र में सरकार है बहुंबत से आप दोरो जगा है अगर आपका प्रशास में निकम्मा है तो आप उन दोनों दोशें को तीनों को जो भी हैं वो मौल्वी साब है या जो भी है या वो लड़का जिसको अभी आपने टीवी पे दिखाया भी इनको अब हमारे हवाले कर दीजिए हम इनको सज़द्य कर दिखाएंगे और हमारे लिए ना हिंदू ना मुसल्मान हमारे लिए वो शैतान है वो इंसानियत का बलतकार किया है और मुझे बड़ा अफसोस होता है कि पहले आतंगवाद को लेकर धर्म की चश्मा लगाया जाता था अब बलतकार को लेकर लगाया जा रहा है और अब पता चला इनी का कोई संका कल को लड़का था जिसने टैक्सी ड्रावर को जो है वो कैंसिल कर दिया कि वो किसी समाथ से आता था तो यह किस तरह की राज़िती आज देश में देखने को मिल रही है और रागनी जी आप भी अपने दामन में जाक कर देगिए आप भी दूद के धुले नहीं है आप यहां बहुत बर्चण कर परचंड होकर बात कर रही है मैं पूछना चाहता हूँ क्या आप सेलेक्टिव होकर किसी भी अपीजमेंट को लेकर आप अपनी राज़िती दिखाना या चमकाना चाहते है हमारे देश में 125 करोड लोग एक हैं हिंदुस्तानी है आप सब के लिए आवाज उठाइए और प्लीज हमें तो माफ कीजिए हमारे कंदे पर बंदुग लगा रखकर बंद कर दीजी आप चलाना ठीक पहिंबेक रिजवान साब पहले अपनी बात रखिए आप हस क्यों रहें पहले तो यह बताईए यह मामला इतना गंभीर है आप लगातार हस रहें मैं देख रहा हूँ जी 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 गंभीर है इसी लिए हस रहा हूँ अगर कमेडी का हो रहा होता और पॉलिटिक्स हो रही होती तो मैं ना हसता जब कटवा रेप कांड हुआ था और अभी अपरेल में जब डिबेट्स हुए थे मैंने उसमें एक बात चीक चीक के डिबेट्स में बोली थी रोहित भाई कि अगर ऐसे कांड का इतना धार्मिक करण और इतना संप्रतायक करण जो यह लोग कर रहे हैं आने वाले कुछ दिन में इसका अगर एक रियाक्शन होगा लड़की हिंदू होगी लड़का मुस्लिम होगा और जगा कोई मुस्लिम धार्मिक जगा होगी तो मुझे डर है यह बाविश का एक संप्रतायक्ता का हत्यार ना बन जाए दो फ्यूचर ओव वेपिन तो सेटल डिस हार्मोनी अमंग रिलीजन और मुझे डर है कि वो होता जा रहा है नमबर एक इसका जिम्मेदार है हिंदूस्तान की सिविल सोसाइटी इसकी जिम्मेदार है सौरा भासकर मैं नाम लेके बात कर रहा हूं सौरा भासकर जैसी हिरोईन जावेद अक्तर फरान अक्तर प्ले काड़ लेके खड़े हो जाते हैं आएम इंडिया आएम अशेम्ड आएम हिंदूस्तान जब तक ये चेरी पिकिंग करते रहेंगे जब तक ये पॉलिटिक्स ऐसे रेप और इसमें करते रहेंगे ये सिवल सोसाइटी नहीं है इंडिया की ये इंस्टिगेटिंग सोसाइटी है इंडिया की तब तक ऐसे डिबेट्स में मैं आके हसता रहूंगा मैं हस नहीं रहा हूं मैं इस देश में उन लड़कियों की किस्मत पे हस रहा हूँ जिनका बनतकार होता है और यहां पर आके पॉलिटिक्स होती है और सिवल सोसाइटी सवरना भासकर जैसी हिरोई ने मेक अप करके प्ले काड लेके अपनी फोटो घेचाती है मैं हस उन लोगों की नियत पे रहा हूँ उनकी उनकी सोट पे रहा हूँ शुरू किसने किया यह रागवावस्ती? कटुआ में उनके लिए सड़क पे कौन उत्रा सबसे पहले जिनके उपर आरुप था? कटुआ में सबसे पहले जो हिंदू एक्ता मंच था जिसमें लोग शामिल हुए थे और यह जो गुरबचन सिंग स्लाथिया की बात कर रहा हूँ और एक गुलाम मीर शायद उनका नाम है जो कॉंग्रेस के जम्मू प्रदेश के रहने वाले थे अध्यक्ष थे सबसे पहले जो वाटर बाउट्री और CBI की जाच और कमिनलाइजेशन का जो काम था वो तो उनका था तो मुझे समझ में नहीं आता हर जगह जो है कॉंग्रेस पार्टी के प्रवक्ताओं के लिए भी बहुत असान है कि जम्मू में कुछ बोलते हैं दिली में कुछ बोलते हैं तो यह प्रशन तो राजनीती करण का कॉंग्रेस से पूछना चाहिए तीन महीने तक वो सोते रहे तीन महीने के बाद उनको याद आया कि इसको दिली में अच्छी मार्किटिंग कर सकते हैं तो यह कॉंग्रेस से सवाल पूछने चाहिए रागिनी जी एक भी प्रशने का जवाब नहीं दे रही है उनको लगता है कि उनके जो पल जो विज्डम ड्रॉप हो रहे हम सब उसके लिए बैठे रहे हैं और मैं देश का एक साधारा नागरे कुप और मैं उनसे प्रशने जाएगा रागिनायक मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए आप केरें कि हिंदू एक्ता मंच उत्रा था इसलिए आप लोग जवाब देने सड़क पर उत्रे थे क्या इंदू एक पूछना पड़ेगा रागिनी जी इनसे पूछिया है वह राजनीतिक प्लाटफॉर्म है और स्लाथिया जी इनकी पार्टी में अभी दिया है तो मुझे सुना ही नहीं देता है आप केवल आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ जब कोई बोल रहा हूता और आप बोलती हैं तो फिर किसी को समझ में नहीं आता है इसलिए मैं आपके पास नाम लेके बाकाइदे सवाल पूछने आया हूँ ताकि आपको पता लगे कि बात आपसे हो रही है और आपको बोलना है दो सवाल है एक मेरा सवाल ये कि क्या इसलिए जवाब देने आप लोग उतरे थे इंडिया गेट पर और आज ये उतरे हैं तब आप लोग जवाब देने के लिए उतरेंगे फिर से सड़क पर तो क्या मतलब ये समझा जाए कि बच्चियों की लाशों पर बलातकार होने के बाद राजनीतिक पार्टियें केवल व मैं आपको सिलसलेवार जवाब देती हूं सबसे पहली बात ये है कि उन्नाव और कठुवा कान में ये देखा गया कि सरकारी संरक्षन मिल रहा है आरोपियों को चाहे उन्नाव के विधायक की बात हो या कठुवा के आरोपियों की बात हो भारतिये जनता पार्टी और कुल उसमें शिर्कत करते हैं चंदर प्रकाश गंगा तो यहां तक कहते हैं कि प्रदेश भाजय पाक के प्रदेश अध्यक्ष ने उन्हें निर्देश दिया था कि जाओ और वहां पर बलातकारी को बचाने के लिए आगे बढ़ेगा कोई हिंदू ऐसा नहीं सोचेगा अगर होते तो हम उनको अगले ही दिन पर्द से बरखास करते हैं तो आपके अध्यक्ष ने लिए बचाने कोई नहीं हो सकता है लेकिन आप उजह आपके पार्टी के वह रिक्रान ये बात कहिए कि दुश्मनों की महिलाओं के साथ बलातकार करना सर्वो परम धर्म है इस पर क्या कहना है रागनी जी बताईए कि इस पर क्या कहना है रागनी ये दुश्मनों की महिलाओं के साथ रेप गरना परम धर्म है इस सवाल को मैं वापस लेकर रागनी रेप पर धर्म की राजनीती को लेकर फटा फटा आपको कुछ दर्शकों की राय दिखा देते हैं और करण के अलावा हमारे एक और दर्शक है प्रकाश्त्री पार्टी वो लिख रहे हैं कि यही दुखद है यहां बुद्धिजीवियों का एक वर्ग धर्म देखकर शोर मचाता है अप राद में भी धर्म धुनने वालों पर लानत है नलिन कोहली जवाब दीजे जो बाते रागनी नायक ने ब्रेक के पहले कई क्या कहें रागनी नायक जी और कॉंग्रेस पार्टी की राजिनिती आजकल जूट दुशकर्म और लोगों की चिताओं पर आधारत है कताओं मैंने पहले भी खहा कि हर रेप केस में कोई महिला हो किसी धर्म की हो किसी चेत्र से हो किसी भी प्रकार की की 2 स held où बच्ची हो मैला और जैसे भी हो हम सब तो मिलके उसमें कारवाई करवानी है एक आवाज में बोलना है लेकिन मुझे के इस बात का दुख लगता है कि इसका भगवारा करन दो रहा है आप भी के पास आता हूं इसके बाइन साथ आप सारे सवाल बेक्षाब आप पर भी कुछ मैं आपके पर ही स्पेसिफिकली बोलने वाला हूं क्योंकि आपने शो पर बहुत डेंजरस एक बात कही हाँ आप जरूर कहूंगा साथ तो मैं आपसे जो कह रहा था ये कॉंग्रेस पार्टी की ऐसी सोच है मैंने कहा कि प्रदान मंत्री जी 2014 में लाल के लिए के बागी फाहीम बेक साब एक चीज मैं आपको एक वकील के नाते कहना चाऊंगा कि हमारे हवाले कर दीजे जदी कानून नहीं कर सके ये उन देशों में हो सकता है जहां पर रूल ओफ लॉव नहीं है और जहां पर सम्वेधान नहीं है सम्वेधान में कोई भी चीज कर देंगे जैसे का होता है ये गलत है आप नहीं कह सकते हैं आपका मुख्यमंत्री कहता है हम सो लड़कियों को उठा कर लाएंगे जब आपके जवाब देने दिजिए जवाब देने दिजिए मैं आपको एसे अगर दर्म के आदार पर दिखाऊ तो फिर आपको लगेंगा ना जी असाम में हर वीटी के वही है वो विचारी मुख्यमंत्री कि आपके बंगलादेश से रोहें वो रेप कर रहे हैं अच्छा एक सकिन रुगे ना आपके पास आउंगा रिज्वान आपके पास आउगा रिज्वान आपके बूलिए पर हम लोग हमारा देश बड़ी अच्छी बात है कि माइक्रो मैनेजमेंट की तरफ जा रहा है पहले सिर्फ रेप हुआ करता था फिर एडवांस होके हम लोग आ गये कि हिंदू को ने मुसलिमान का किया या मुसलिमान ने हिंन्दू का किया फिर अब पीश्री स्टेज कोई राजनिती नहीं होनी चाहिए क्या राय इस डिवैट में ही हैसियत दिखा धी以上 unique पाज़ बाज़ बोलने लगे बाज़ पमुलियू खाने लगे अरे नहीं आप चुक रही हैं आप राज़ी दिखा रहे हैं आप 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 वेगी का सोर तो वाना ब्यान याता किया अभी आपकी नियस साफ नहीं है आप आप लोग अपनी दोड़ को साथ दिखा देते हैं आप लोग आदे घंटा डिबेट में भी प्लीज देखिए थोड़ा शब्दावली का इस्तिमाल करते समय ध्यान रखिए दो मिनट में पत्तमीजी को आप रहे हैं एक सेकिंड मैं पूरा नाम बता रहा हूं आपका लोगो डॉक्टर सेद रिजवान एहमद जब इतना क्वालिफाइड आदमी हैं आप भी तो प्लीज आप भी शब्दावली का इस्तेमाल करते हूं थोड़ा ध्यान रखें हैसी दिखा दी आवकात किया जाते हैं नहीं सर प्लीज नहीं रिजवान साब नहीं बिल्कुल नहीं गल गलत है गलत बात गलत है ये दर्शकों को टाय करने दीजिए और कि जो आदमी जो बात कह रहा है वो किस नजरिये से देखी जानी चाहिए प्लीज रागनी नायक बोली अपनी बात आप भी उठाए मैं देख रहा हूं रागनी के बाद आप बोलिएगा मेरा एक सवाल का ज आउट्रेज सिलेक्टिव होता है इस देश में और आब आउट्रेज इंडस्ट्री है और आऊट्रेज इंडस्ट्री के खिलाफ भी आउट्रेज हो रहा है रोही जी आपको फिर से पूछना पड़ेगा मेरा सवाल बड़ा सिंपल सा है क्योंकि मुझे पता आप पढ़ाती भी है समाज का अध्यन भी करती है साथ-साथ क्या वाकई आउट्रेज बड़ा सिलेक्टिव हो गया इस देश में लोग जात धर्म देखके फिर सड़क पे निकलने का तय करते है और वो नेरेटिव राजनीतिक पार्टियां डिसाइड करती है क्या रोही जी देखिए सबसे पहली बात यहां पर यह समझनी पड़ेगी जो मुझे लगता है हर वक्ता जो पैनल में बैठा है यह कहरा है कि आप लड़की को हिंदू कहें आप लड़की को मुसल्मान कहें या आप बलातकारी का धर्म देखें या उसे राजनेतिक संरक्षन मिले यह तीनों चीजें बिलकुल गलत हैं और मुझे नहीं लगता किसी भी राजनेतिक दल को ऐसा करना चाहिए पहली बात इस पर मुझे लगता है किसी का भी किसी वक्ता का विरोध नहीं होगा फिर दूसरी बात जो हमें तै करनी पड़ेगी कि क्या सरकार की उपर जो जिम्मेदारी है महिलाओं के खिलाफ हो रहे अपराधों को कम करने की उसमें सरकार क्या खरी उतरी है नवीन कोहली जी ने यहाँ पर इच्छा शक्ती की बात की तो आप मुझे बताईए कि एक हजार करोड का निर्भाया फंड कॉर्पस अलोट किया था यूपीए सरकार ने असी प्रतिशत अभी तक उसका पैसा खर्च नहीं हुआ है 660 वन स्टॉप रेप क्राइसिस सेंटर बनाने की बात की थी केवल 20 ऑपरेशनल है महिलाओं के लिए जो हेल्प लाइन बनाने के लिए 25 करोड रुपे का वंटन हुआ था केवल 18 लाख उसमें से खर्च हो पाया है उसके बाद अगर आज नलीन कोली जी आकर ये कहते हैं कि समाज की जिम्मेदारी है समाज को भी आना पड़ेगा मैं कहती हूँ सब कोई आकर करें लेकिन पहली जिम्मेदारी उस समाज ने जिस सरकार को चुनकर भेजा है उसकी जिम्मेदारी बनती है उससे पलना नहीं जार सकते और अंत में मैं कहना चाहूँगी आपने कहा कि मैंने सावरकर का कोट बिना कोट किये बोला तो मैं आपको बता दूँ कि सावरकर ने अपनी मृत्कियों से पहले एक किताब लिखी थी Six Glorious Epochs of Indian History ये मैं उसका English का translation बता रही हूँ टाइटल का उसमें उन्होंने ये बात कही मैं आपको कोट करके बताना चाहती हूँ टो एबड़क्त और रेप देविमें फोक अपनी में इनमी दो यू कॉल इर्रेलिजियस इस पर्मो धर्मा ग्रेटेस्ट ड्यूटी और सारे दर्शकों से निवेदन है कि वो गूगल करके इसकी जाच कर सकते हैं अगर मैं गलत हूँ और जहां तक RSS का संबने है प्लूटी में देखाब रागनी जी जो आपने कोट सुनाया है पेशेंस के साथ सुनियेगा जवाब अब RSS को सुन लिजे आपने आरों के साथ सब्र के साथ सब्र के साथ सुनियेगा चोटा रखेगा समय कमें बिल्कुल बिल्कुल चोटा रखूंगा आपने मपिला विद्रो के बारे में सुना होगा उस पे कॉंग्रेस की ऑफिशन लाइन ये थी जहां हिंदू महिला का मपिलाओं के जो मपिला जो आतंगवादी थे उनके द्वारा बलातकार हुआ था तो आपके एक सेकंड आपको मैंने इंटरप नहीं किया तो उन्हों ने ये कहा था कि जो जिहादी उनके साथ बलातकार कर रहे हैं तो उनकी धार में ड्यूटी है तो एक भाई को दूसरे भाई को अपने धार में ड्यूटी के दिशन नहीं आना सेगे है यदो आपकÝारए खञ़ यहीतर नहीं जातनी है उनका जवाब सुन लेजह न हौने दिशने पहले उसके बातते कि inbox किया जाएगा कि वह उस बारे में बोल रहे हैं कि किसी और बारे में बोल मैं धन्यवाद कर देता हूँ, आपने अपनी बात कह ली, अब आप खुशी-खुशी जा सकते हैं सब लोग, लोग अपना सोचते रहेंगे, कि भाई ठीक है, राजमीता उन्हें अपनी दुकान चला ली, और उसके बाद यवाब नहीं सुने दूत्रे का, जैसे आप कहती है जैसे वो भी कहेंगे, कि साब हमको अपनी बात नहीं रखने दी गई, एक एक करके बोलिये ना, कोली साब आप बड़े बेबस नजर आ रहा है, आपने सरकार होते हुए है, पहिंबे, आपने तो कह दिया ना, कि आप अपने घर पे इंसाफ कर देंगे, आपने तो कह दिया जो अपने में, जो अप्तिया चाहर मुसल्मान आतंगवाजियों ने हिलों पर किये, आपकी पार्टी क्या उनके साथ खड़ी हुई की नहीं, एक प्रेशन का जवाब दीजिए, क्या उन्होंने कहा कि नहीं, इस वो गुट ऑफ द पूर बाइज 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 लाजियों ने हिंदू के साथ किया, उसमें जो है हिंदू महिलाओं को बलातकार जैना चाहिए था, बहुत प्रेश्टों का जवाब कीजे राजिनी जी, यह आपकी पार्टी का इंटी हिंदू चेहरा आज ज़ागर हुआ है पूरो देश के सामें, आखी पड़ाओ पर हम केवल आपको इतना बताते चलें कि दंगल आप अपने मुबाइल पर भी देख सकते हैं